भाई और भेनों, संत अपने आप में एक ऐसी उर्जा की तरह होते हैं, जो बिन्द बिन्द सितियां परिसितियों में समाज को गती देने के लिए सामने आते हैं। आप देखिए, छत्रपती सिवाजी महराज जैसे राष्ट नायक के जीवन में भी तुकाराम जी जैसे संतों ने बड़ी एहम भूमी का निभाई है। आजादी के लड़ाई में वीर सावरकर जी को जब सजा हुई तब जेल में वो हत कडियों की चीपली जैसा बजाते हुए तुकाराम जी के अभंग गाया करते थे। अलग-अलग कालखन अलग-अलग भिभूतियां लेकिन सब के लिए संत तुकाराम जी की वानी और उर्जा उतनी ही प्रेणा दायक रही है। यही तो संतों की वो महिमा है जिसके लिए नेती-नेती कहा गया है।